दोस्तों कुत्तों को घी हाजम नहीं होता इस कहावत को चलतार्थ रूप में आप देख सकते हैं मौलदीब के राष्ट्रपती टर्की गए क्यों भाई साहब इनको नया ट्रेड अग्लिमेंट करना था इतने दूर है मौलदीब से टर्की उसके बाबजूद नया ट्रेड अग्लिमेंट करना है जबकि इनका प्रमुख ट्रेडिंग पार्टनर भारत है जनाब आप चोख जाएंगे ये जानकर कि भारत ने मौलदीब के उपर किस हद तक उपकार गिया है आम तोर पर मौलदीब के साथ जो हमारा भ्यापार होता था उसमें मौलदीब को घटा होता था भारत को फायदा हुआ करता था लेकिन पिछले वित्तिय वर्स में भारत ने मौलदीब से खरीदे जाने वाले सामान में शेसो ब्यासी फीस दीबी बड़ोत्री दर्जिकरी परणाम सरूप मौलदीब के साथ ब्यापार में जो हमें लाब होता था वो घाटे में तब्दील हो गया भारत की दोस्ती कितनी विश्वस्नी है ये सिंद करने के लिए मौलदीब को और कितनी बड़ी कुर्बानी की अभिक्षा है भारत से दोस्तों ध्यान दीजिए मौलदीब को सबसे अधिक दवाएं कौन भेजता है जवाब है भारत जी हाँ दोस्तों, चीन की तुलना में नो कुना अधिक दवाएं भारत भीजता है मौलदीब को, मौलदीब के मरते हुए लोगों को चीवन धान दे रहा है भारत, बदले में मौलदीब हमें गालियां देता है दोस्तों, भारती इनवरसीटीज में मौलवीब के विद्यार्थी पड़ रहे हैं उनका भविष्य उच्वल हो रहा है लेकिन मौलवीब तरकी के साथ भविष्य की सम्भावनाएं दलास रहा है भारती हिंद वहां सागर में चील साथ साथ तरकी को भी वो जगह दे रहा है भारती समश्याओं को और ज्यादा बिकराल बना रहा है इसलिए दोस्तों हम पहले दिन से कह रहे हैं मौलडीव के साथ काम चलाने के बजाए हमने कन्नी काटने पर फोकस करना चाहिए मौलडीव को दवाएं देना मौलडीव के साथ ट्रेड इसमे कमी लाना चाहिए हम तो भाई साहब मीद ही कर सकते हैं कि मौधी साहिब मौलडीव के भारत विरोधी बरताओं को मद्दे नजर रखते हुए कम से कम ट्रेड के राह में रोड़े अटकाएंगे मौलडीव को दिन में तारे नजर आने चाहिए जब तक नहीं होगा तब तक हम एक तरफा दुख तर्द जेलते रहेंगे और हां दोस्तों शेयर मार्केट में सफलता के लिए जरूरी होनर और कॉंसल प्राप्त कर लीजिए कि इन तुझाम रखिये का अगले 33 दूनों के बाद एक जनवरी 2026 से हमारे तीनों आत्मने पर इंवेस्टर फ्यूटर से व अभी के भी जॉइन कर लीजिएगा